स्वागत है स्टूडेंट्स आपका हमारे चैनल पर। आज हम करेंगे कक्षा सात में विषय गणित का एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका का संपूर्ण हल, अध्याय एक का, जो कि हमारे आंकड़ों के प्रबंधन से लिया गया है। अध्याय तीन दे रखा है ये आपके पहले में, तो आपको यही करना है। इसके अलावा हमने बाकी सभी विषयों की विज्ञान, गणित, सामाजिक विज्ञान की वर्कशीट्स सॉल्व कर कर, अध्याय पार्ट सॉल्व कर कर डाल दिए हैं। अगर आप नहीं देखे हैं तो ज़रूर हमारे चैनल पर जाकर देखें। तो देखिए प्रश्न नंबर एक, सबसे बड़े एवं सबसे छोटे आंकड़ों के अंतर को क्या कहते हैं? सबसे बड़े एवं सबसे छोटे आंकड़ों के अंतर को प्रसार या परिसर कहते हैं। प्रश्न नंबर दो देखिए, निश्चित घटना की प्रायिकता क्या होती है? निश्चित घटना की प्रायिकता एक होती है। अगला है, प्रथम पांच प्राकृत संख्याओं का माध्य क्या होगा? प्रथम पांच प्राकृत संख्याएं कौन सी होती हैं? एक, दो, तीन, चार, पांच। इन संख्याओं का योग कितना हुआ? पंद्रह। माध्य का सूत्र क्या होता है? संख्याओं का योग बटे कुल संख्या। संख्या का योग पंद्रह है, कुल संख्या पांच है, कितना आ गया उत्तर? तीन। प्रश्न नंबर चार है, आंकड़ों में सबसे अधिक बार आने वाले प्रेक्षण क्या कहलाते हैं? आंकड़ों में सबसे अधिक बार आने वाले प्रेक्षण बहुलक कहलाते हैं। प्रश्न पांच है, सुशील तीन क्रमागत दिनों में क्रमशः छह घंटे, पाँच घंटे, सात घंटे पढ़ता है। उसके प्रतिदिन पढ़ने का औसत क्या होगा? तीनों दिनों क्रमशः क्या है? छः, पाँच और सात। जोड़ लेंगे, कितना आया? अट्ठारह। तो औसत क्या हो गया? पढ़ाई के कुल घंटे बट्टे दिनों की संख्या। कुल कितनी है? अट्ठारह, दिन है तीन, तो छः घंटे औसत पड़ता है। प्रश्न नंबर छः है, निम्नलिखित आंकड़ों का बहुलक ज्ञात कीजिए। इस सभी अंकों को हम कैसे आरोही क्रम में जमा लेंगे। अब देखिए इनमें सबसे ज़्यादा अंक कौन सा बार बार रिपीट हुआ है, बार बार कौन सा आया। देखिए चौदह एक बार, दो बार और तीन बार। चौदह तीन बार आया सबसे अधिक बार, तो बहुलक वह संख्या होती है जो सबसे अधिक बार आती है, तो चौदह उत्तर हो जाएगा हमारा। प्रश्न सात है, यह निर्णय लेने के लिए कि कौन सी टीम खेल प्रारंभ करेगी एक सिक्का उछाला गया। उसकी क्या प्रायिकता है कि उसकी टीम खेल प्रारंभ करेगी? संभावना वाली घटना की प्रायिकता जीरो होती है और निश्चित रूप से घटित होने वाली प्रायिकता एक होती है। अतः आपकी टीम खेल आरंभ करेगी, इसकी प्रायिकता एक है। प्रश्न नंबर आठ है, एक क्रिकेट खिलाड़ी ने आठ पारियों में निम्नलिखित रन बनाए, अट्ठावन, छिहत्तर, चालीस, पैंतीस, छियालीस, पचास, जीरो और सौ। इसके रनों का परिसर ज्ञात करना है। परिसर का सूत्र होता है सबसे बड़ा अंक माइनस सबसे छोटा अंक। सबसे बड़ा है सौ, सबसे छोटा जीरो, तो सौ हो गया परिसर।
प्रश्न नंबर नौ देखिए, पाँच सात नौ एक्स छः दस ग्यारह का माध्य आठ है, तो एक्स का मान ज्ञात करना है। दिया गया माध्य आठ है, अंकों का योग कर लेंगे, कितना आ जाएगा एक्स प्लस अड़तालीस, इन सभी का योग एक्स प्लस अड़तालीस आएगा। हमारे संग, अंक कितने हैं टोटल? सात हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात। माध्य का सूत्र क्या होता है? माध्य का योग, जो कि एक्स प्लस अड़तालीस है, अंकों की संख्या सात है, कर देंगे। सात क्या हो जाएगा, भाग में है नीचे, तो बराबर की बाईं तरफ आने में गुना का हो जाएगा, तो आठ गुना सात हो जाएगा छप्पन, और यहाँ पे बच जाएगा एक्स प्लस अड़तालीस। अड़तालीस उधर ले जाएंगे बराबर के माइनस में चला जाएगा, तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा आठ। तो हमारी एक्स क्या संख्या आ गई, आठ आ गई। अब देखिए, छह विभिन्न कक्षाओं के विद्यार्थियों की संख्या नीचे दी गई है। इन आंकड़ों को एक दंड आलेख के रूप में हमें निरूपित करना है। तो देखिए दंड आलेख बनाना है हमें, तो कक्षा और विद्यार्थियों की संख्या दी गई है, पैमाना हम एक सेंटीमीटर में बीस विद्यार्थियों को मान रहे हैं। तो वाई अक्ष पर, ये वाई अक्ष है, ये एक्स अक्ष है, ये वाई है, वाई अक्ष पर हम विद्यार्थियों की संख्या लिखेंगे और एक्स अक्ष पर कक्षा लिखेंगे। तो 20 से चालू करेंगे, 20 40 60 20 20 का गैप रखना है, हमने पैमाना यही लिया है। तो पांचवी कक्षा 130 तक करनी है, देखिए लिखा हुआ है 130, तो 100, 120 और 140 के बीच में 130 आ जाएगा, 130 तक। फिर छठी 120, सातवीं है नब्बे, आठवीं है 100, नब नब्बी है, नब्बे कितनी है नब्बे, और दसवीं अस्सी। इस प्रकार से आपको दंडालेख बनाना है। तो बच्चों ये था हमारा पूरा सेशन, जिसमें हमने डिटेल में अध्याय तीन आंकड़ों के प्रबंधन का पूरा सॉल्व किया है आपके लिए। इसी प्रकार हम अन्य भी करते रहेंगे। जुड़े रहिए चैनल से, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।